अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएँगे Aaloo Ke Kabab। इसके लिए हमें चाहिए पाँच उबले हुए आलू। इन्हें हमें करना है अच्छे से मैश। और अब ये अच्छे से मैश हो चुके हैं। इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। हाफ़ टी स्पून या हस्ब ज़ायका नमक, हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर टीस्पून हल्दी, एक teaspoon chilli flakes, half teaspoon धनिया का पाउडर और क्वार्टर टीस्पून Garam masala. एक फाइनली चॉप्ड प्याज, तीन से चार हरी मिर्च फाइनली चॉप्ड, मुट्ठी भर पुदीना के पत्ते, मुट्ठी भर कोतमीर और चार टेबलस्पून चावल का आटा। चावल का आटा इसमें बाइंडिंग का काम करेगा, इसलिए हमें पूरे चार टेबलस्पून इसमें ऐड करना है। अब इन्हें हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक लीमू का रस। अगर आपको खट्टा थोड़ा कम पसंद है तो आप आधा ही डाल सकते हैं। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हमारा कबाब का मिक्स एकदम रेडी है। अब हम हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और एक बॉल साइज़ का आलू ले लेंगे और इसे अच्छे से रोल करेंगे लड्डू के शेप में और फिर प्रेस कर देंगे और इसे टिक्की का शेप देंगे और साइड से भी सील कर देंगे। अब ये हमारा कबाब एकदम रेडी है। इसी तरह से हम सारे कबाब बना लेंगे। कोट करेंगे Bread crumbs से। तो इसके लिए सबसे पहले लेंगे दो टेबलस्पून मैदा और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और तैयार करेंगे एक स्लरी, एक घोल तैयार करेंगे। तो कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए घोल की, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। अब ये घोल एकदम रेडी है। सबसे पहले हम कबाब को इस घोल में डिप करेंगे और फिर इसे Bread crumbs में कोट कर लेंगे। अगर आपके पास Bread crumbs नहीं है तो आप थोड़े से ब्रेड के स्लाइसेस ग्राइंडर जार में पीस लीजिए, दरदरा आपके Bread crumbs तैयार हो जाएंगे। इन्हें हर साइड से हमें अच्छे से कवर करना है। ये हमारा कबाब एकदम रेडी है, इसे हम बाजू रख देंगे और इसी तरह से दूसरे कबाब्स रेडी कर लेंगे। इस तरह से हमारे कबाब एकदम क्रिस्पी होंगे और फटेंगे भी नहीं। अभी ये हमारे कबाब एकदम रेडी है फ्राई करने के लिए। अब हम एक पैन में तेल गरम कर लेंगे और जब तेल गरम हो जाए तो एक एक करके इन कबाब्स को इसमें डाल देंगे। इन्हें हमें फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर। और जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएं तो इन्हें हम पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। तो अब ये दूसरी साइड से भी पक रहे हैं। हमें मेक श्योर करना है कि दोनों साइड सेम कलर आना चाहिए, गोल्डन ब्राउन। तो जब ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो इन्हें हम निकाल लेंगे। अब हमारे कबाब एकदम रेडी हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नए रेसिपीज़ के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए मेरे चैनल को। And don't forget to leave your valuable comments in the comment box. आप इन कबाब को एज ए starter सर्व कर सकते हैं या फिर इवनिंग में इंजॉय कर सकते हैं। Thanks for watching.